पेट में बच्चा उल्टा हो जाए तो क्या करें, ऐसे में क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए। प्रेगनेंसी के दौरान गर्भाशय में शिशु की स्थिति में कई बार बदलाव आते हैं, जिसमें से एक गर्भ में बच्चे का घूमना या उल्टा होना भी शामिल होता है। गर्भाशय में कुछ स्थितियों में बच्चा उल्टा हो जाता है, जिसकी वजह से डिलीवरी में दिक्कत आती है। तो आज की वीडियो में इसी बारे में पूरे डिटेल्स में मैं बताऊंगी। वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा। वीडियो बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। वीडियो पे पहली बार आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को आगे शुरू करते हैं।
गर्भावस्था में एक बहुत ही मुश्किल और महत्वपूर्ण समय होता है। इस दौरान कई तरह की परेशानियां आने की संभावना रहती है, जिसमें से एक गर्भ में बच्चा उल्टा होना भी शामिल होता है। लगभग तीन से चार फीसदी महिलाओं में प्रेगनेंसी के दौरान गर्भ में बच्चा उल्टा होने की समस्या देखी जाती है। ठीक है, इस स्थिति में गर्भाशय के अंदर शिशु का सिर ऊपर की तरफ और पैर नीचे बर्थ कैनाल की ओर आ जाते हैं। नॉर्मल प्रेगनेंसी में डिलीवरी से पहले अपने आप ही शिशु का सिर नीचे और पैर ऊपर की तरफ चले जाते हैं। ठीक है, नॉर्मल डिलीवरी के इस नॉर्मल डिलीवरी के लिए इस स्थिति में आ, सबसे ज़्यादा सही माना जाता है कि अगर पैर ऊपर हैं और सिर नीचे है। ठीक है, इसलिए ये पोजीशन जो होती है बच्चे की बिल्कुल सही मानी जाती है। वहीं जब शिशु का सिर ऊपर और पैर नीचे आ जाते हैं तो इस स्थिति को ब्रीच वर्ल्ड कहा जाता है। गर्भ में बच्चा उल्टा होने के प्रकार, ब्रीच प्रेगनेंसी के तीन प्रकार होते हैं, type of pregnancy, frank complete और फुटलिंग ब्रीच। बीच फ्रैंक बीच में शिशु का सिर और पैर ऊपर की तरफ जबकि कूल्हे नीचे की ओर आ जाते हैं। ठीक है, वहीं कंप्लीट ब्रीच में शिशु के पैर और कूल्हे नीचे की तरफ होते हैं और दोनों घुटने मुड़े रहते हैं। फुटलिंग ब्रीच में शिशु क्रॉस करके बैठा होता है। ठीक है, ये पोजीशन होती है बच्चों की इन पोजीशन में। गर्भ में बच्चा उल्टा होने के कारण क्या होते हैं, कई बार गर्भवती होने होने के जुड़वा बच्चे होने के कारण और पहले प्रेगनेंसी में नौ महीने से पहले डिलीवरी होने के कारण ब्रीच प्रेगनेंसी होती है। इसके अलावा गर्भाशय में अधिक या कम एमनियोटिक फ्लूइड जिसको बोलते हैं, जिसमें जिसमें बच्चा पलता है, ठीक है, अधिक हो जाता है, जिसमें अगर गर्भाशय में तो उसका आकार असामान्य होने या गर्भाशय के रसोली होने और प्लेसेंटा विपरीत की स्थिति में भी ऐसा हो सकता है। ठीक है, ऐसा इसलिए बच्चा उल्टा हो सकता है। प्रेगनेंसी में बच्चा उल्टा हो तो क्या करना चाहिए, काफ़ी लोगों के ये भी क्वेश्चन रहते हैं, तो इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। गर्भ में बच्चा उल्टा हो जाए तो इस स्थिति में ऑपरेशन से ही डिलीवरी करवानी पड़ती है। उल्टे बच्चे का प्रसव करवाना आसान नहीं होता है, लेकिन फिर भी कई दाई पहले के ज़माने में जैसे उल्टा बच्चा होता था तो नॉर्मल डिलीवरी कर देती थी। पुराने ज़माने में जो दाई होती थी बच्चे के उल्टा होने पर भी बिना ऑपरेशन से सुरक्षित प्रसव करवा देती थी। हालांकि अब ऐसा कुछ नहीं है।
अब क्या है कि अगर बच्चा उल्टा हो जाता है तो ऐसे में नॉर्मल डिलीवरी सेफ नहीं होती है। काफ़ी ज़्यादा अगर बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन होते हैं ऐसे कि डॉक्टर की सलाह, डॉक्टर जैसा कहते हैं वैसा ही होगा, ठीक है। अगर डॉक्टर बोलते हैं कि नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पाएगी क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा खतरा रह सकता है बच्चे को, ठीक है। गर्भ में बच्चा उल्टा हो तो सीधा कैसे करें, अब ये भी का, काफ़ी क्वेश्चन होते हैं लोगों के, तो इसके बारे में भी बात कर लेते हैं, ठीक है। अगर प्रेगनेंसी के दौरान बच्चा उल्टा हो हो गया है तो बच्चे की स्थिति को ठीक किया जा सकता है, बट ये यह सब कोशिश कितनी सफल होगी और कितनी नहीं ये कह नहीं सकते। ये इस बात पर निर्भर करती है कि ब्रीच प्रेगनेंसी का कारण क्या है। गर्भ में बच्चा उल्टा हो होने की स्थिति में अगर आप ऑपरेशन नहीं करवाना चाहती हैं तो एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें, ठीक है। और इस मामले की किसी भी तरह की जिद ना करें इस मामले में, क्योंकि ऐसे में जिद करना ठीक नहीं है, क्योंकि बच्चे की, आपको बच्चे के बारे में सोचना है। हालांकि कुछ माओ ने यह दावा भी किया है कि एसेंशियल ऑयल जैसे कि पुदीने की तेल से मालिश की जाए, मालिश करने से बच्चा खुद ही गर्भ में घूमकर सही स्थिति में आ जाता है। लेकिन एसेंशियल ऑयल के इस्तेमाल करने से गर्भवती महिला को डॉक्टर से परामर्श ज़रूर कर लेना चाहिए, क्योंकि ये एसेंशियल ऑयल ऑयल जो होता है प्रेगनेंसी में सुरक्षित नहीं होते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में अगर आप यूज़ करना चाहती तो कर सकती हैं, बट डॉक्टर से सलाह लेकर, ठीक है। इसके अलावा ब्रीच प्रेगनेंसी में कुछ व्यायाम और पोजीशन भी बच्चे को सही स्थिति में लाने में मदद करते हैं। इसमें लिफ्ट की जगह आप सीढ़ियाँ का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। इससे भी आपको फ़ायदा होगा। आप थोड़ा बहुत हल्का फुल्का व्यायाम कर सकते हैं, इतना आपको करना है। आप थोड़ा बहुत उकरू बैठिए, ठीक है। आपको ऐसा नहीं करना है, पेट को दबा के नहीं बैठना है। इससे क्या होगा, बच्चा आपका जो है ऊपर की तरफ भागेगा, ठीक है। आपका बच्चा नीचे की तरफ नहीं होगा। और मतलब थोड़ा बहुत व्यायाम करेंगे, घर का थोड़ा बहुत हल्का फुल्का काम करेंगे तो आपका बच्चा सही पोजीशन में हो सकता है, ऑटोमेटिक खुद आ जाए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको तो अल्ट्रासाउंड में पता चल जाता है कि आपका बच्चा सीधा है या उल्टा है, क्योंकि देखिए सीधा बच्चा होता है तो तो नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है। अब बच्चा उल्टा है तो नॉर्मल डिलीवरी कराना थोड़ा सा रिस्की होता है। क्यों? क्योंकि अगर आप माने जैसे आप नॉर्मल डिलीवरी चाह रहे हैं, ठीक है, तो उससे क्या होगा, बच्चे के पैर जो हैं वो पहले आएंगे, ठीक है, तो वो तो चलो निकल आएंगे, पैर निकल आए, ठीक है, फिर आपके हाथ भी निकल आ सकते हैं, लेकिन बच्चे का जो सर होता है सबसे बड़ा हिस्सा सर का ही होता है, तो हो सकता है कि बच्चे का सर बीच में अटक जाए, ठीक है। बच्चे का सिर अटक जाएगा तो फिर बच्चे के फंदा भी पड़ सकता है, उसको सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। तो ऐसे में आपको बच्चा आपका सेफ नहीं है, ठीक है, इसलिए आपको डॉक्टर सजेस्ट करेंगे कि आप ऑपरेशन से ही डिलीवरी करें। बहुत कम चांसेस होते हैं ऐसे में नॉर्मल डिलीवरी होने के। काफ़ी लोगों के क्वेश्चन यही होते हैं कि ulta bacha है तो क्या नॉर्मल हो सकती है? देखिए हो सकती है, लेकिन चांसेस बहुत कम रहते हैं नॉर्मल डिलीवरी के लिए। अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, वरना ज़्यादातर इस, इन चीज़ों में रिस्क नहीं लेना चाहिए, क्योंकि बच्चे की सेफ्टी के लिए आपको करना होगा। अगर आपका बच्चा ऑटोमेटिक आ जाता है सही पोजीशन पे, ठीक है, सीधा हो जाता है तो तो ठीक है, क्योंकि अगर आप थोड़ा बहुत हल्के फुल्के व्यायाम करते रहेंगे तो हो सकता है बच्चा आपका खुद ही सीधा हो जाए। आपको कैसे पता चलेगा? आपके अल्ट्रासाउंड के ज़रिए आपको पता चल जाएगा कि आपका बच्चा सीधा है या उल्टा हो गया है, ठीक है। तो आप थोड़ा बहुत व्यायाम करें, थोड़ा चल, चलना फिरना शुरू करें, सीढ़ियाँ चलें ज़्यादा से ज़्यादा, जितना हो सके हल्का फुल्का घर के काम करें, उकरू बैठें, थोड़ा बहुत एक्सरसाइज होती है, बटरफ्लाई वाली एक्सरसाइज है, ठीक है, थोड़ा सा झुक के करते हैं जो एक्सरसाइज, काफ़ी सारी जो प्रेगनेंसी की एक्सरसाइज होती है आप डॉक्टर से सलाह लेके कर सकते हैं। तो ये कुछ एक्सरसाइज जो हैं आप करेंगी अगर, तो आपका हो सकता है बच्चा सही पोजीशन पे आ जाए और आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो जाए। वरना आपको बिल्कुल भी जिद करने की ज़रूरत नहीं है कि आपको नॉर्मल डिलीवरी ही करवानी है। अगर आपकी बच्चे की पोजीशन गलत है, ulta bacha है, तो आपका डिलीवरी नॉर्मल बिल्कुल भी नहीं हो सकती, बहुत कम चांसेस रहते हैं, ठीक है, वो भी रिस्क लेना पड़ता है। तो आप बिल्कुल भी, मैं यही कहूँगी, रिस्क मत लीजिए, अपने बच्चे को सेफ रखिए और सी सेक्शन से ऐसे में ही डिलीवरी करवाइए। बाकी तो डॉक्टर खुद उन पे छोड़ दीजिए, आप डॉक्टर पे छोड़ दीजिए, डॉक्टर क्या करना चाहते हैं, सही उन जो भी डिसाइड मतलब डिसीजन लेंगे डॉक्टर, सही डिसीजन लेंगे, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि आपके जितने भी क्वेश्चन हैं, जितने भी डाउट हैं, इस वीडियो में मैंने क्लियर कर दिए होंगे। आपके डाउट क्लियर हो गए हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर भी कोई डाउट रहता है तो मैं ज़रूर उसकी रिप्लाई करूँगी, ठीक है। इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ, मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। Bye bye, take care.